आज हम बनाएंगे Jimikand की सब्ज़ी। Jimikand को सूरन भी बोला जाता है। ये सब्ज़ी बहुत ही tasty चटपटी सब्ज़ी बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं होटल वाली tasty चटपटी suran ki sabji recipe. Recipe आपको पसंद आए Recipe को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं Jimikand की sabji recipe. हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुषमा चौधरी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Jimikand की चटपटी tasty होटल वाली सब्जी बनाने के लिए ये हमने 300 ग्राम Jimikand ले लिया है। सबसे पहले हाथों पे हल्का सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद हमें Jimikand के छिलके को पूरी तरीके से हटा लेना है। ये देखिए Jimikand के छिलके को हमने हटा लिया है। अब हमें Jimikand को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम Jimikand को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। सभी Jimikand को हमने कट करके ले लिया है। अब Jimikand को हमें साफ़ पानी से अच्छे से एक बार धो लेना है। ये देखिए Jimikand को हमने साफ़ पानी से अच्छे से धोकर ले लिया है। चलिए सब्जी तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले गैस पर एक पैन रख देंगे। पैन में डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। ऑयल के हल्का सा गर्म होते ही इसमें डाल देंगे कटा हुआ Jimikand और Jimikand को ऑयल में डालने के बाद हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे। देखिए Jimikand फ्राई हो गया है। इसको निकालेंगे एक बाउल में। Jimikand की चटपटी सब्जी तैयार करने के लिए पैन में जो ऑयल बचा है उसमें इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। इसमें डाल देंगे दो कटे हुए मोटे मोटे प्याज और इसमें डालेंगे कटा हुआ जिंजर, इसमें डाल देंगे गार्लिक, दो हरी मिर्चों को हाथों से तोड़कर डाल देंगे, ऊपर से हल्का सा नमक डाल देंगे और इसमें मोटा मोटा कट करा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद सभी चीज़ों को हल्का सा ऑयल में फ्राई कर लेंगे। देखिए हल्का सा फ्राई कर लिया है, टमाटर हमारा गलने लग गया है। इसको ठंडा होने देते हैं और मसाले को एक मिक्सी के जार में डालकर बारीक पीस लेंगे। देखिए सब्जी के लिए मसाला हमारा बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार है। Jimikand की चटपटी tasty होटल वाली सब्जी तैयार करने के लिए गैस पर एक कढ़ाई या पैन रख देंगे। इसमें डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल। ऑयल के हल्का सा गर्म होते ही इसमें डाल देंगे दो तेजपत्ता, हींग, जीरा, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। जो हमने सब्जी के लिए पहले से मसाला तैयार करके रखा है वो ऐड करेंगे। कुछ करी पत्ता ऐड करेंगे, बीच से कट करके दो हरी मिर्च ऐड कर देंगे। इसमें डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर। थोड़ा सा पानी डालकर इसको मसाले को हल्का सा भून लेंगे। ढक करके कुछ देर के लिए भूनेंगे। देखिए मसाले ने हल्का सा ऑयल भी छोड़ना शुरू कर दिया है। मसाला हमारा एकदम परफेक्ट भुनकर तैयार है। इसमें ऐड कर देंगे उबला हुआ मटर, इसमें ऐड करेंगे फ्राई करा हुआ Jimikand. सब्जी को आप अपने हिसाब से पतला गाढ़ा रख सकते हैं। हमने यहाँ पर सब्जी में एक कप पानी ऐड किया है और सब्जी को हल्का सा पतला कर लिया है। आप अपने हिसाब से सब्जी को पतला गाढ़ा रख सकते हैं। अब सब्जी को थोड़ा सा चला देंगे और ढक करके कुक कर लेंगे। सब्जी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया सब्जी कुक होकर तैयार है। होटल वाली tasty चटपटी Jimikand की सब्जी बनकर एकदम तैयार है। इसके ऊपर डालेंगे कटा हुआ धनिया पत्ती। Jimikand की चटपटी सब्जी को आप गर्मा गर्म रोटी, राइस, पूड़ी, पराठे के साथ गर्मा गर्म सर्व करें। Recipe पसंद आए Recipe को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। खाओ पियो और खुश रहो यार, खाओ पियो और मजे करो, खाओ पियो खुश रहो।